स्वागत है आपका marvel future revolution की एक और वीडियो में। तो आज हम आपको एक बैटल badge के बारे में बताएंगे जो है six battle badge ancient invaders का, जिसे हम कह सकते हैं प्राइम डेविएंट sixth, या फिर आप कह सकते हो kro का भी बैटल badge sixth वाला, ठीक है। तो ये sixth बैटल badge है और इसकी खास power ये है कि ये स्टेमिना कंजप्शन डिक्रीज करता है थर्टीन परसेंट से अगर बैटल जो लड़ाई है वो टू पॉइंट फाइव सेकंड से उससे ज़्यादा चले। उसके अलावा इसका कोई कूल डाउन पीरियड नहीं है कि एक, तो इसका मतलब ये है कि टू पॉइंट फाइव सेकंड से जैसे ज़्यादा हुआ उसके बाद ये इफेक्ट हमेशा चलता रहता है, ये कभी रुकता ही नहीं है। तो ये इसकी खास बात है, ठीक है। दूसरी बात, इसके अंदर खास बात ये लिखी है कि ये काम कब कब करता है। अब जैसे मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से काम करता है। जैसे कि पहले तो हम इसके अपने आप टाइप इफेक्ट खोल देंगे, उसका देखो हमने स्टार्ट करी टू पॉइंट फाइव सेकंड के लिए fight, तो one two two point five second हो गए और ये इसका इफेक्ट आ गया, ठीक है। जैसे कि देख सकते हो डिक्रीज में थर्टीन परसेंट और टू पॉइंट फाइव सेकंड से अब देखो ये लगातार चले जा रहा है, जब तक हम लड़ाई करते रहेंगे तब तक ये चला जाएगा, ठीक है ना। पर इसके साथ भी एक प्रॉब्लम है, लड़ाई कब तक चलती रहेगी, ठीक है ना। जैसे कि स्टार्ट करें, हो सकता है वो हम पे अटैक करे, हम उस पर अटैक ना करें, क्या उसे भी लड़ाई में गिनता है? तो उसे लड़ाई में नहीं गिनता है, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ कि अब ये चीज़ कब कब काम नहीं करती है। पहली चीज़, अगर आप कोई बफ वाली स्किल्स चलाओ, आपने बफ वाली स्किल चलाई, आपने किसी पर अटैक नहीं किया तो ये नहीं मानेगा, सिंपल सी बात है, तो ये नहीं मानेगा, ठीक है। दूसरी, कोई ऐसी स्किल्स चलाओ जैसे कि dr. strange की ये वाली स्किल है जिससे आसपास आपके एरिया में डैमेज होता है। देखें अब आप आपने आसपास डैमेज करे तो स्टार्ट तो हुआ पर वो वापस चला गया, क्यों? क्योंकि आप किसी को डैमेज कर नहीं पा रहे। आपने एक स्किल्स तो चलाई जिससे आसपास डैमेज होता है, जैसे कि जो है वांडा, वांडा के पास भी एक स्किल है, उसके आसपास तीन और घूमते हैं, वो उसके आसपास के एरिया में लगातार डैमेज करते हैं, पर क्योंकि कोई डैमेज करने को नहीं था इसलिए बफ चला पर वापस रुक गया। क्यों? क्योंकि आप किसी पे अटैक नहीं कर रहे। ध्यान रखना, ये कहने को ये कहता है कि fight जब तक चलेगी, पर fight का मतलब ये नहीं है कि लड़ाई होना, fight का मतलब ये है कि आप किसी को लगातार डैमेज भी करो, ठीक है ना। अब प्रॉब्लम ये है कि लड़ाई का मतलब ये है कि या तो आप डैमेज करो या आप पे डैमेज हुए, तो वो भी काम नहीं करता है। जैसे कि मैंने ये चलाया और अब मैं इस पर डैमेज नहीं करता, ठीक है, अब मैं इस पर डैमेज नहीं कर रहा हूँ, ये ऑन हुआ, आपने देखा यहाँ पे बफ ऑन हुआ और फिर ऑफ हो गया। अब देखना यहाँ बफ ऑन होगा और फिर से ऑफ हो जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि मैं डैमेज नहीं कर रहा हूँ, डैमेज सिर्फ सामने वाला कर रहा है। तो लड़ाई का मतलब ये नहीं है कि वो वाला लड़, वो वाला ही सिर्फ fight करे, वो हम पे अटैक करे, हमें भी उस पर अटैक करना है। fight दोनों साइड से होनी चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने सेटिंग में गया, ऑटो काउंटर बंद कर दिया, ठीक है। तो अब ये लड़ाई कर रहा है और अब मैं इसको छोड़ दूँ तो अब बफ स्टार्ट होगा, शुरुआत में लड़ाई कर रहे थे, अब हम लड़ाई नहीं कर रहे। अब चाहे मैं कितना भी डैमेज खाता रहूँ ये बफ स्टार्ट नहीं होगा। तो आपका कोई बफ वाली स्किल्स है तो भी ये बफ स्टार्ट नहीं होगा, एक सेकंड के लिए स्टार्ट होगा और फिर नहीं होगा। अगर कोई ऐसी स्किल्स है जो लगातार डैमेज करती है, जैसे कि टड़ा, ठीक है, तो भी ये बफ स्टार्ट होगा पर फिर से बंद हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप किसी को डैमेज नहीं कर रहे हो। आपका डैमेज करना जरूरी है, आप पे किसी पे अटैक करना जरूरी है, फिर चाहे वो बेसिक अटैक ही क्यों ना हो, ठीक है। पर जैसे ही आप बेसिक करना, बेसिक अटैक करना स्टार्ट करोगे एक, दो और टड़ा 2.5 सेकंड से बफ स्टार्ट हो गया, ठीक है। यही बात होती है। अब आपने बेसिक अटैक फिर नहीं कर रहे तो फिर से नहीं होगा। अब हम ऑटो काउंटर ऑन कर देंगे ताकि ये बेसिक अटैक स्टार्ट कर दे। जैसे इसने बेसिक स्टार्ट किया one two two point five से अब ये स्टार्ट हो गया। अब जैसे ये स्टार्ट हो गई तब तक रहेगा जब तक आप बेसिक अटैक करते रहोगे, ठीक है। तो ध्यान रखना ये जो बफ है, जिसका मतलब ये है कि लड़ाई स्टार्ट हो जाए 2.5 सेकंड्स तक, तब तक ये बफ रहेगा। पर इसके अंदर खास बात ये है कि आपका भी अटैक करना जरूरी है, लड़ाई के अंदर दोनों का अटैक करना जरूरी है। अगर आप डैमेज खाते रहोगे तो भी ये बफ स्टार्ट नहीं होता है, आपने कोई बफ वाली स्किल्स चलाई है तो भी ये बफ स्टार्ट नहीं होता है, और आपकी कोई ऐसी स्किल्स है जो आसपास वालों को डैमेज करती तो है पर वो डैमेज कर नहीं रही है तो भी ये बफ स्टार्ट नहीं होता है, ठीक है। तो यही था पूरा इस kro के बफ के kro के Special Badge 6 के बारे में। अब मैं आपको एक चीज़ और प्रूव करके दिखा देता हूँ कि जो वो वाली स्किल्स होती है जो आसपास डैमेज करती हैं, ठीक है ना, तब भी ये बफ स्टार्ट हो जाएगा, ऑल दो आप अटैक करो या नहीं करो, ठीक है। तो वो मैं और आपको एक बार करके बता देता हूँ। पहले बफ खोल देता हूँ ताकि आपको वो दिखता रहे, वो नीला वाला साइन देखते रहा करो यहाँ पे, उसी से पता लगता है कि बफ स्टार्ट है कि नहीं, ठीक है। तो अरे रुको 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 रुको, ठीक है। सबसे पहले तो हम काउंटर बंद करेंगे, ठीक है। इसके बाद हम करेंगे अपनी ये वाली skill start, okay 1 2 start हो गया वो बफ। देख ओ आप देख रहे हो कि मैं लगातार उसे डैमेज कर रहा हूँ तब भी वो बफ स्टार्ट नहीं है। भैया बेसिक अटैक करने बहुत जरूरी है, जब तक बेसिक अटैक नहीं करोगे तब तक वो बफ स्टार्ट नहीं होगा। जैसे ही आपने बेसिक अटैक करना स्टार्ट किया बफ स्टार्ट हो गया, पर अब वो मर गया है तो बफ फिर से चला जाएगा। वाह, मुझे पता नहीं, मैं, मैंने भी एक्सपेरिमेंट किया था तब मुझे लगा था कि ऑटो अटैक करने वाली स्किल से ही बफ ऑन रहता है, पर उससे भी ऑन नहीं रहता। आपका ऑटो अटैक करना हमेशा जरूरी है, यानी काउंटर को हमेशा ऑन रखें और अपना बेसिक अटैक ऑन रखें। फिर चाहे आप स्टन हो जाओ, स्टन जैसी होगे सोई बफ खत्म हो जाएगा, पर जैसे ही आपने fight फिर से स्टार्ट कर दी फिर बफ स्टार्ट हो जाएगा। पर यही प्रॉब्लम है, या तो आपकी स्किल्स का डैमेज या आपके अटैक, आपके बेसिक अटैक्स, ये हमेशा ऑन होने ही चाहिए। या तो आप स्किल डैमेज कर रहे हो या बेसिक अटैक कर रहे हो। अगर आप अटैक नहीं करोगे, कोई आप पे अटैक कर रहा हो, या फिर आप बफ वाली स्किल्स चलाओ या कोई ऐसे स्किल्स चलाओ जो कंटिन्यूस डैमेज करती है, अगर आप उससे भी डैमेज कर रहे हो तब भी ये बफ स्टार्ट नहीं होता। फूह, तो यही था पूरा kro के sixth बैटल badge के बारे में। सो, यही है आज की वीडियो में इतना ही। चलते हैं, thank you, bye bye.